Hello guys, welcome back to this channel. Guys, इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करूंगा भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के अंदर। जैसा कि आपको पता है, इंडिया के अंदर एक इंडिजीनियस कंपनी है इंजीनियरिंग सेक्टर की, पीएसयू है, एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के कैटेगरी में आती है। तो इससे जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी अपडेट है, कंपनी को एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी हाथ लगी है। वो कौन सी अपॉर्चुनिटी है उसके बारे में इस वीडियो में आप लोगों से डिस्कस करूंगा। लेकिन first of all I would like to request you, if you are visiting this channel for the first time, please make sure to hit the subscribe button and press the bell icon nearby that to get notifications for each videos every time. So आपको मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे सबसे पहले लास्ट के फाइव डेज़ और वन मंथ का क्या पैटर्न चल रहा है इसके अंदर, सबसे पहले आपको ग्राफ के ऊपर लेके आऊँगा और वहाँ से हम लोग एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। लास्ट डे यानी ट्यूसडे का अगर आप ग्राफ देखेंगे तो हमें ज़बरदस्त तरीके की तेज़ी देखने को मिली थी at the ending time of the day, right. इसके अलावा लास्ट के फाइव डेज़ के पैटर्न को अगर आप रिकग्नाइज़ करेंगे तो आपको देखने में मिलेगा कि एक हमें धीरे धीरे स्लोली स्लोली इसके अंदर हमें तेज़ी देखने को मिल रही है। लास्ट के सिक्स वन मंथ का ग्राफ अगर आप देखें तो इसमें 44.15 का हाई है जो कि फिफ्थ फरवरी 2021 को बनाया, और लो है 35.10 का जो कि ट्वेंटी एथ जनवरी 2021 को बनाया। इसके अलावा अगर आप लास्ट के सिक्स मंथ का ग्राफ देखेंगे तो आपको लो मिलेगा 26.75 का सिक्सटीन अक्टूबर 2020 का, और हाई है अभी मैंने आपको जैसा बताया फिफ्थ फेब 2021 को बनने वाला 44.15 का। ऑलराइट, तो इसकी परफॉर्मेंस अपने आप में बहुत ही ज़्यादा अच्छी चल रही है लास्ट के कुछ दिनों से, बहुत ही ज़्यादा टेक्निकली देखा जाए तो बुलिश है। मार्केट कैप अगर आप देखें तो आपको आसपास 13,900 करोड़ के आसपास का डेटा मिलेगा जो कि बहुत ही अपने आप में बेस्ट है, राइट। बहुत ज़्यादा हाई तो नहीं है लेकिन अपने लेवल के हिसाब से कम नहीं है। गाइस, यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा BHEL यानी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने दिसंबर 2020 के क्वार्टर में 4,451.36 करोड़ रुपए की नेट सेल किया है, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो 21.64% डाउन है। क्वार्टरली नेट लॉस की बात करेंगे तो 277.44 करोड़ का इनको नेट लॉस हुआ है दिसंबर क्वार्टर के अंदर, जो कि आप अगर देखें तो two hundred two hundred thirty three point six seven percent down है अपने 2019 के दिसंबर क्वार्टर के कंपेयर में।
Earning before interest tax depreciation amortisation यानी E B I T D A को अगर आप देखेंगे तो दिसंबर क्वार्टर के लिए निकल के आता है 99.38 रुपए, सॉरी 99.38 करोड़ रुपए, राइट। जो कि आप देखेंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो 120.98% डाउन है, राइट। तो ये डेटा है क्वार्टर थ्री का। अब आइए बात करते हैं कि कौन सी वो बड़ी सी दो अपॉर्चुनिटीज़ मिली हैं इनको। Let's come to the main point. आगे मैं आपको बताऊं, लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूँगा कि BHEL यानी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड का वर्क एरिया क्या है। आप अगर कई बार से मेरी वीडियोस को, कंटेंट्स को देखते होंगे तो आपको पता भी होगा, मैंने बहुत बार बताया है, फिर भी मैं आप लोगों में को बताना चाहूँगा। Designing, engineering, manufacturing, supply and erection, commissioning of steam turbines, ठीक है, जनरेटर हो गए, बॉयलर्स हो गए और उससे जुड़ी हुई जो एसोसिएटेड ऑक्सिलरीज होती हैं, ये तमाम छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी चीज़ें, चाहे वो ट्रांसपोर्शन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम से जुड़ा हुआ कोई पार्ट हो, चाहे you know manufacturing से जुड़ा हुआ कोई पार्ट हो, है ना, मशीनरी से जुड़ा हुआ कोई पार्ट हो, इक्विपमेंट हो गए, पावर प्रोजेक्ट से जुड़े हुए इक्विपमेंट्स हो गए, उन सारी चीज़ों को ये मैन्युफैक्चरिंग करती है, राइट। तो एक बहुत बड़ी कंपनी है इंडिया के अंदर, पीएसयू सेक्टर के अंदर। आपको बताना चाहूँगा इन सारी चीज़ों के अलावा भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड सब बहुत बड़ा सप्लायर है क्रिटिकल इक्विपमेंट्स का, ठीक है, और क्रिटिकल सर्विसेज का, किसमें, defence as well as aerospace area, यानी डिफेंस और एरोस्पेस में ये एक बहुत बड़ा माहिर खिलाड़ी है इन चीज़ों को, क्रिटिकल इक्विपमेंट्स और सर्विसेज को सप्लाई करने के लिए। तो ये भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड का वर्क स्पेस है। अब आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। अब बात करते हैं कौन-कौन सी वो दो अपॉर्चुनिटी हाथ लगी हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड को इंडियन नेवी की तरफ से दो super rapid gun mounts order मिले हैं, यानी इनको दो super rapid gun mounts supply करने हैं इंडियन नेवी को, जो फ्रंट लाइन शिप्स की तरह यूज़ की जाती हैं।
आपको बताना चाहूँगा SRGM को हम शॉर्ट में SRGM बोलते हैं, सुपर रैपिड गन माउंट्स को। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इमेजेस के ज़रिए ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। ये फ्रंट लाइन शिप्स की तरह यूज़ किए जाते हैं और ये एक इंडिजिनाइज्ड और स्टैंडर्डाइज्ड वॉरशिप्स को ये कनेक्ट करते हैं और ये एक ये, ये एक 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 मैंने एक मापदंड या एक तरीके से बोल सकते हैं स्टैंडर्डाइज्ड होते हैं बाकी जितने और वॉरशिप्स होते हैं उन सभी के लिए, राइट। तो इससे कॉस्ट ऑप्टिमाइज़ करने में काफ़ी हद तक मदद मिलती है जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती हैं जैसे कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। तो ये है इमेजेस, ये इमेजेस हैं SRGM के, यानी सुपर रैपिड गन माउंट्स के, ठीक है। तो भारत के लिए आत्मनिर्भर बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये सारे बड़े-बड़े जो आपको माउंट्स दिख रहे हैं ये दूसरे देशों से मंगाए जाने से बेटर है कि अपने देश के अंदर इसका मैन्युफैक्चरिंग किया जाए, इसकी इसकी सप्लाई पूरी की जाए और इसके अंदर बहुत सारे चेंजेस भी किए जाएंगे। तो आइए नेट जो ऑर्डर मिला है उसके बारे में डिटेल में समझते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टेट रन bhel को, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड को इंडियन नेवी की तरफ से दो सुपर रैपिड गन माउंट्स को बनाने के लिए, सप्लाई करने के लिए एक अवार्ड मिला है, एक ऑर्डर मिला है, राइट, इंडियन नेवी की तरफ से। और bhel जो है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, ये एक इंडिजनाइज्ड, इन्होंने क्या किया है, इन इस तरीके की जो सुपर माउंट गन्स हैं, सुपर माउंट जो SRGM है बेसिकली, इनको इन्होंने इंडिजनाइज्ड किया है। इंडिजनाइज करने का मतलब हुआ कि घर के अंदर, अपने देश के अंदर की छोटी-छोटी टेक्नोलॉजी और चीज़ों, आइडियाज़ को मिला करके इन्होंने तैयार किया है। इसके अलावा इन्होंने इसके लिए इस्टेब्लिशमेंट किया है एक डेडिकेटेड, ठीक है, intricate manufacturing and inspection facilities, मतलब कि उन सारी छोटी से छोटी चीज़ों को देखने और समझने के लिए, इंस्पेक्ट करने के लिए एक फैक्स फैसिलिटी इन्होंने सेटअप किया है अपने हरिद्वार के प्रोडक्शन प्लांट में, यानी Bharat heavy electrical equipment plant in Haridwar for production and installation and commissioning and life life cycle support of these guns. मतलब इन गन्स में कुछ होता है आगे, यानी इनका प्रोडक्शन हुआ, यूज़ हुआ, इन केस अगर कोई दिक्कत आती है तो उन सारी चीज़ों को इंस्पेक्ट करने के लिए पूरा इनका सेटअप है, प्रोडक्शन है और लाइफ साइकिल सपोर्ट है। ऑलराइट, तो यहाँ पे इन गन्स के स्टैंडर्डाइज होने से जो है कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन करने में और एक्सपर्टीज़ को कंसोलिडेट करने में और सेल्फ रिलायंस बनने में यानी आत्मनिर्भर बनने में काफ़ी हद तक मदद मिली है। BHEL को यानी bhel को और भी चीज़ें जो है इसी तरीके के अपग्रेडेड वर्जन्स, इसी जो गन है SRGM है, इसी तरीके के अप इसी के अपग्रेडेड वर्जन्स के ऊपर भी काम करना है और कंपनी जो है काम कर रही है ताकि फ्यूचर के वॉरशिप्स रिक्वायरमेंट्स को ये पूरी तरीके से कैटर कर सके। ऑलराइट, तो इसके लिए जो है इन्होंने एक स्पेशलाइज्ड मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ जो है सेटअप किया है, जैसा कि आपको मैंने ऊपर बताया, ताकि ये सेल्फ रिलायंस हो सके डिफेंस इक्विपमेंट प्रोडक्शन के लिए और उससे जुड़े हुए जितने भी इनिशिएटिव्स हैं जो आत्मनिर्भर भारत, जो भारत अभियान है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसको ड्राइव करने के लिए। ऑलराइट, तो इन सारी चीज़ों के अलावा आपको पता है BHEL Bharat heavy electricals limited thermal power sector में भी पूरी तरीके से अपने आप को लोहा मनवा चुका है। ऑलराइट, तो bhel एक बहुत सारी ब्रॉड रेंज की सर्विसेज और प्रोडक्ट्स को ऑफर करता है इंडियन इकोनॉमी के अंदर। तो I hope ये दो बहुत बड़े इनके पास प्रोजेक्ट ऑर्डर रिसीव हुए हैं इंडियन नेवी की तरफ से, तो शायद इसकी वजह से भी आपको इसके अंदर हमें तेज़ी देखने को मिल रही है। राइट, ये भी एक कारण हो सकता है क्योंकि बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट है, छोटा मोटा प्रोजेक्ट नहीं है, ये फ्रंट लाइन शिप्स हैं जो मैंने आपको अभी दिखाए थे। तो I hope you understood guys and I hope ये information आपको एंथुजियास्टिक लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, होपफुल आपको लगी होगी और आपको कॉन्फिडेंस आया होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ आप कॉन्फिडेंस देने के लिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दूसरी चीज़, Demat और trading account अगर आपको ओपन कराना है, if in case you are new to this channel, there is a link for you in description box of this video. Click on that link to open your account in Upstox. See you next time. Till then, take care.